हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं दुर्गेश जायसवाल, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल E-Learning With Durgesh में। आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो जुलाई 2019 का सीटेट गणित का सॉल्व पेपर। जी हाँ, प्रीवियस ईयर पेपर के आधार पर हम लोग को गणित में 30 में 30 के स्कोर की तरफ आगे बढ़ना है। उसके लिए आप सभी का सहयोग की काफ़ी ज़रूरी है। इसलिए जो भी साथी सीटेट की तैयारी करने जा रहे हैं, सीटेट गणित की तैयारी करने जा रहे हैं, वो इस तरह के टॉपिक को पूरी तरह से हल कर लें। और मैं हर एक टॉपिक के प्रश्न को पूरा विधिवत तोड़ तोड़ कर उन्हें समझाऊंगा ताकि यहाँ से उनके प्रश्न कभी गलत ना होने पाए, खासकर उस भर्ती परीक्षा में जिसकी वो तैयारी कर रहे हैं। अगर आपको सीटेट में पूरी सफलता चाहिए, E-Learning With Durgesh साथ जुड़े रहेगा। इस वीडियो को सबसे पहले सभी लोगों तक शेयर करिएगा। आइए एक एक करके इन तथ्यों को जानते हैं, पढ़ते हैं। पहला प्रश्न दिया है, एक अध्यापक कक्षा चार के छात्रों को निम्नलिखित कार्य देता है। माने कोई टीचर है वह कक्षा चार के बच्चों को निम्नलिखित कार्य देता है। क्या देता है कि 25 टाइल्स को सभी संभव आयताकार व्यूहों में व्यवस्थित करें। माने 25 टाइल्स है, इस टाइल्स को जितना भी हो सके आयताकार समूह में व्यवस्थित करना है। अब वो करता क्या है, अब वह इस कार्य में निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय अवधारणा से संबोधित किया जा सकता है। अब वो जो कार्य करेगा वो कौन सी गणितीय अवधारणा को संबोधित करेगा। आपके सामने चार विकल्प हैं। आप लोग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, पहले फटाफट कमेंट करके आप लोग बताएं कि आपके आधार पर उत्तर क्या होगा। जैसा भी इस वीडियो में जुड़िएगा, अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। और यकीन मानिए, सीटेट की तैयारी के लिए E-Learning With Durgesh एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है शिक्षण के लिए। मैं आपके साथ हूँ, था और रहूंगा। फटाफट जवाब दीजिए प्रश्नों का क्या होगा। जी हाँ, जल्दी बताइएगा। देखिए यहाँ पे जितने लोगों ने, सभी लोगों ने एकदम सही उत्तर बताया है। देखिए इस कार्य में निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय अवधारणा संबोधित होगी। पहला चीज तो क्षेत्रफल होगा। ये बात तो एकदम पूरी तरह से क्लियर है कि जब 25 टाइल्स को सभी संभव आयताकार समूहों में व्यूहों में व्यवस्थित करना है तो वो क्या करेगा, पहले तो क्षेत्रफल जानेगा। क्या करेगा वो, पहले क्षेत्रफल जानेगा। दूसरा, उसके बाद क्षेत्रफल के बाद वो क्या करेगा, क्षेत्रफल इसमें भी, इसमें भी, इसमें नहीं है, इसमें भी है। क्षेत्रफल के बाद वो गुणनखंड करेगा। क्या करेगा, गुणनखंड करेगा। क्या करेगा वो, गुणनखंड करेगा। देखिए अध्यापक जो बालकों को सभी संभव आयताकार व्यूह में उचित रूप से व्यवस्थित करने के लिए 25 टाइल देता है। यदि वह इस सुव्यवस्थित क्रम का अनुसरण किया जाता है तो टाइल्स का जो है क्या क्या निकलेगा, पहले तो क्षेत्रफल निकलेगा, फिर गुणनफल निकलेगा, फिर गुणनफल के बाद वह उसका परिमाप भी निर्धारित की जा सकती है। क्या चीज, परिमाप। तो परिमाप हो, इस प्रकार इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वो चौथा अथवा डी इसका राइट आंसर होगा। जितने लोगों ने डी बताया था उतने लोगों का जवाब पूरी तरीके से सही है। मैंने 25 टाइल्स, जैसे मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल देकर बताना चाहूंगा, इसकी पहले स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिएगा। इसका उत्तर मैं आपको बता दूं, इसका उत्तर ये चौथा होगा। जैसे यहाँ पे टाइल्स है, ये 25 टाइल्स हैं और इनको क्या करना है, 25 टाइल्स को सभी संभव आयताकार व्यूह में व्यक्त करना है। तो जब व्यक्त करना है पहले 25 टाइल्स लेगा, उसका क्या निकालेगा, उसका क्षेत्रफल क्या होगा, फिर इनका गुणनखंड करेगा तभी तो क्षेत्रफल निकलेगा, फिर इनकी परिमाप क्या था उसे सजाएगा ताकि वो संभव संभव आयताकार व्यूह में हो सके। इसलिए यहाँ पे आयतन होगा नहीं, क्योंकि आयतन हमेशा थ्री डी आकृति का होता है। आयतन वाला जो भी उत्तर है वो गलत होगा, क्योंकि जो टू डी आकृति होती है, जो ये टाइल्स होती है, ये हमेशा टू डी आकृति होती है, थ्री डी नहीं। और टू डी जो आकृति होती है उसका क्षेत्रफल निकलता है, न कि आयतन। इसलिए जहां जहां आयतन है वो विकल्प आपका गलत होगा और इसमें विकल्प में आयतन नहीं है वही विकल्प आपका सही होगा। यह बात कंठस्थ कर लीजिएगा कि जब भी बालकों को पढ़ाएगा तो ये बात आपको विदित करना, स्पष्ट करना है कि आपको उन सभी को जो टू डी आकृति होती है उसका क्षेत्रफल निकलता है, आयतन थ्री डी आकृति का निकलता है जिसमें लंबाई चौड़ाई या ऊंचाई भी हो। ठीक है, उम्मीद करता हूँ सब ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तब तक आप इस वीडियो को सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। ये सीटेट की प्रीवियस ईयर पेपर जुलाई 2019 गणित का भाग है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि टॉपिक आपको समझ में आ रहा होगा, इसीलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपने देखा होगा, पढ़ा होगा और कहीं ना कहीं उस प्रश्न से परिचित होंगे। कह रहा जीन प्याजे, आपने सुना होगा, जीन प्याजे के प्रस्ताव के अनुसार माप में विभिन्न भौतिक राशियों के संरक्षण की योग्यता के विषय में सही कथन को बताइए। फटाफट आप लोग कमेंट करके जवाब दीजिएगा और टेलीग्राम पे आप Durgesh सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़ सकते हैं। हमारे यहाँ ऑनलाइन क्लास नोट्स भी उपलब्ध है, जिसके लिए 6306344367 पर व्हाट्सएप करके आप ऑनलाइन क्लास नोट्स संबंधित जानकारी ले सकते हैं। जल्दी फटाफट सभी लोग जवाब दीजिएगा, क्योंकि लाइव क्लास चल रही है और हम आप एक दूसरे से के साथ मिलकर लाइव पढ़ रहे हैं। जी हाँ, सभी लोग, जी सभी दोस्तों को जय हिंद, जय हिंद। वीडियो को शेयर करते रहिएगा। बताइए, देखिए यहाँ पे उत्तर क्या होगा कि हाँ, सभी लोगों ने उत्तर अपना सही बताया है, लेकिन मैं आपको बताऊं जीन प्याजे के प्रस्ताव के अनुसार, देखिए जीन प्याजे के अनुसार माप में कई भौतिक राशियों के संरक्षण की योग्यता के आधार पर बाहर के संरक्षण की समझ आयतन के संरक्षण से पहले आती है। आपको पता होना चाहिए कि बाहर के संरक्षण की समझ आयतन के पहले आती है, क्योंकि पहले आपको टू डी आकृति पढ़ानी है, फिर आपको थ्री डी आकृति पढ़ानी है, इसलिए ये पहले आता है। इसलिए दिए गए प्रश्न का विकल्प तीसरा होगा। क्या होगा? दिए गए प्रश्न का उत्तर का विकल्प तीसरा होगा। तो जितने साथियों ने इसका उत्तर तीसरा बताया था उन सभी के जवाब पूरी तरीके से क्या है, सही है। पूरी तरह से क्या है, इनके जवाब सही है। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, तीसरा इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? भार के संरक्षण के समझ आयतन के संरक्षण से पहले होगा, माने आयतन से पहले उसे भार पढ़ना पड़ेगा। क्लियर? यहाँ से कोई दिक्कत आपको, कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं है ना? कोई दिक्कत हो कमेंट करके पूछ सकते हैं आप सभी साथी। हाँ, बात करेंगे तो आपका टाइम बर्बाद होगा।
इसलिए हमारा उद्देश्य क्या है कि पहले आपको सिलेक्शन की तरफ ले चलना। तो आगे बढ़ते हैं फटाफट अगले प्रश्न की तरफ। आप लोग इस तरह के प्रश्नों का जवाब भी देते रहिएगा और आगे भी हम लोग बढ़ते रहेंगे ताकि सिलेक्शन के हम और नजदीक पहुंच सके। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जिन्होंने भी वीडियो को शेयर नहीं किया शेयर कर दे, अगर आपने लाइक नहीं किया तो पहला काम वीडियो को लाइक कर दे। आइए वान हेले को पढ़ते हैं। यहाँ से हर एक बार एक प्रश्न आता है, एक टॉपिक हम जल्दी आपको पेड क्लास के लोगों को पढ़ाएंगे। वान हेले, देखिए वान हेले के स्तर जिस विकास की अवस्था को संकेत करते हैं वह क्या है? ज्यामिति चिंतन, भिन्न संख्या की संकल्पना, स्थानीय मान। फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिएगा सभी साथी। टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए आप Durgesh Sir सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़े रहेगा, जहाँ पे ऑनलाइन क्लास, नोट्स, पीडीएफ में सभी कुछ मिलेगी और सभी क्लास की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी। हमारा channel study with Durgesh sir और E-Learning With Durgesh दोनों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अगर आपने अभी तक नहीं दबाया है तो जरूर दबाइएगा। आइए हम आपको बताते हैं वान हेले का जो संबंध सबसे पहले ज्यामिति से है और इसमें ज्यामिति केवल विकल्प एक ही है, जो विकल्प एक है, मतलब विकल्प एक जो है उसी का संबंध ज्यामिति चिंतन से है। तो वान हेले के स्तर ज्यामिति चिंतन विकास की अवस्था का संकेत कहते हैं। ज्यामिति चिंतन के पांच स्तर है: चाक्षुषीकरण विश्लेषण, औपचारिक निगमन, औपचारिक निगमन, दृढ़ता, अनौपचारिक औपचारिक निगमन, दृढ़ता और चाक्षुषीकरण विश्लेषण। ये पांच ऐसे स्तर हैं जो परीक्षाओं में पूछा जाता है। इसको एक एक अलग अलग टॉपिक हम आपको पढ़ाएंगे और जल्द इसको हम यहाँ इसकी वीडियो आपको उपलब्ध करा देंगे ताकि उन सभी साथियों को दिक्कत ना हो जो सीटेट की तैयारी लगातार कर रहे हैं और E-Learning With Durgesh के साथ जुड़े हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और उम्मीद करते हैं कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा। इसका उत्तर क्या होगा? ए था। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, उम्मीद कर रहे हैं आपको दिखाई भी दे रहा होगा। यह है निम्नलिखित, यहाँ पे है कि निम्नलिखित समुच्चयों में कौन सा गणित में प्रश्न हल करने का कौशल है। पहले तो एक बार कमेंट करके आप आपका जवाब दीजिएगा। जो लोग भी लाइव वीडियो को देख रहे हैं पहला कम कमेंट करके जवाब देते रहें। फटाफट सभी लोग जितने लोग वीडियो देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके जवाब देते रहें। जी हाँ, सभी लोग जवाब दें। देखिए निम्नलिखित समुच्चयों में कौन सा गणित प्रश्न को हल करने का कौशल है? विवेचन करना, चर प्रयोग करना, प्रतिफल देखना, कंठस्थ करना। देखिए जहां जहां पे कंठस्थ करना आएगा वो गलत करिएगा, जहां जहां पे कंठस्थ करना आएगा याद रखिएगा वो हमेशा आपका गलत होगा। यहाँ पे देखिए प्रश्न कंठस्थ करना गलत, चित्रांकन करना रटना ये भी गलत। जहां पे रटना कंठस्थ करना आ जाए वो हमेशा याद रखिएगा वो गणित में हमेशा गलत होता है। गणित शिक्षण में हो, चाहे पर्यावरण शिक्षण में हो, चाहे वो व्याकरण शिक्षण में हो, हिंदी भाषा शिक्षण में हो, किसी में सीटेट कहता है कि एनसीएफ 2005 के आधार पर कि बच्चों को रटाना नहीं है, गणित समझाना है आपको। इसका उत्तर क्या होगा? विवेचन करना, चर का प्रयोग करना, प्रतिरूप देखना। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? ए इसका राइट आंसर होगा, ए इसका सही जवाब होगा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिएगा। ये क्लास भी आपको समझ में आ रही होगी और अगर आपको समझ में आ रही है तो पहला काम लाइक और शेयर जरूर करिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिएगा कंठस्थ करना जहां जाएगा वो गलत होगा क्योंकि शिक्षण कहता है कंठस्थ नहीं करना है।
आगे बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमें दिखता है कि यहाँ पे दो दशमलव है। यहाँ पे देखिए दो दशमलव वाली संख्याओं के गुणन जैसे यहाँ पे गुणा किया गया है। संकल्पना को समझने के लिए कौन सा शिक्षण अधिगम साधन उचित है? तो मैं उम्मीद करता हूँ जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो तुरंत कमेंट करके जवाब दें। जी हाँ, सभी लोग फटाफट कमेंट करके जवाब देंगे और E-Learning With Durgesh से जुड़े रहेंगे। फेसबुक पेज, Instagram, Twitter, E-Learning With Durgesh. इसकी नोट्स अगर आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी, जहाँ पे आप Durgesh Sir सर्च करेंगे, Durgesh Sir सर्च करके E-Learning With Durgesh से आप उसकी नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। देखिए दशमलव के आप लोग फटाफट जवाब देते रहिए जो लोग भी लाइव देख रहे हैं। आपने देखा होगा कि दशमलव को समझने के लिए एक इतना बड़ा सा पेपर आता है, बड़ा सा, बहुत सारे बिंदी बिंदी होते हैं। तो वहां पे इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, एक खंड को बांटकर तीन गुणे तीन, दो गुणे दो करके हम लोग करते हैं, हल करते हैं। यह हमें प्रशिक्षण में भी यह पढ़ाया गया था और आपने भी पढ़ा होगा। तो इसका क्या होगा, इसका जो अधिगम शिक्षण होगा, इसका जो उत्तर होगा वो होगा ग्राफ पेपर। जी हाँ, ग्राफ पेपर, एकदम सही बताया आप लोगों ने, क्योंकि जो ग्राफ पेपर होता है दो अंक वाली दशमलव संख्याओं को गुणन की अवधारणा समझाने के लिए अध्यापक ग्राफ पेपर पर शिक्षण अधिगम उचित है। विद्यार्थी इस साधन का प्रयोग करके दशमलव संख्याओं के गुणन को आसानी से स्पष्ट कर सकता है। इसलिए दिए गए प्रश्न का जो उपयुक्त विकल्प होगा, जो उपयुक्त उत्तर होगा, वह आपका क्या होगा, दूसरा ग्राफ पेपर एकदम राइट आंसर होगा। ग्राफ पेपर क्या होगा, इसका एकदम सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उम्मीद करते हैं सारे सवाल कॉन्सेप्ट आपको एक एक करके समझ में आ रहे होंगे। तो प्रश्नों के स्क्रीनशॉट भी अपने आप लेते चलिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न आपके बीच आ चुका है और आपको दिखाई दे रहा होगा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा, जिसे आप एनसीएफ कहते हैं। एनसीएफ का फुल फॉर्म भी आप याद कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि एनसीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है। हिंदी में उसे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा कहते हैं, लेकिन अंग्रेजी में इसका फुल फॉर्म क्या होगा। तो इसमें बताइएगा कि अनुशंसा के अनुसार प्राथमिक विद्यालय का जो गणित का पाठ्यक्रम वो कैसा होना चाहिए। तो बताइए आप ही लोग कि जो गणित का पाठ्यक्रम है वो कैसा होना चाहिए। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो तुरंत कमेंट करके बताएं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 की अनुशंसा के अनुसार प्राथमिक विद्यालय का गणित जो पाठ्यक्रम है वो कैसा होना चाहिए। जल्दी जवाब दीजिएगा सभी लोग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, जल्दी बताइए फटाफट कमेंट करके। कह रहा है कि गणित के संकल्पनाओं कठोरता देने वाला होना चाहिए। कठोरता जब कह दिया इसका मतलब ये गलत हो गया। फिर कह रहा है छात्रों के प्रगामी गणित के तैयार करने वाला होना चाहिए, छात्रों को प्रतिदिन अनुभव से संबंधित होना चाहिए, कार्यविधि ज्ञान पर ज्ञान भी नहीं होना चाहिए। भैया आपका उद्देश्य तो सिखाना है, यहाँ तो ज्ञान होगा नहीं। फिर छात्रों को प्र, आ, प्र, प्रगामी गणित के तैयार करने वाला होना चाहिए, मतलब आगामी गणित के लिए। इसका उत्तर जो होगा वो सबसे सटीक होगा तीसरा। क्या होगा तीसरा, छात्रों को प्रतिदिन के अनुभव से संबंधित होना चाहिए। कैसे, देखिए इसके बारे में आपको बताएंगे। जो एनसीएफ 2005 की अनुशंसा के अनुसार जो प्राथमिक विद्यालय के गणित का जो पाठ्यक्रम होगा वो छात्रों के प्रतिदिन के अनुभव से संबंधित होगा। इस बात पर बल दिया गया है कि सभी छात्रों को गणित सीखने की आवश्यकता है।
सभी साथियों को है अध्यापन और अधिगम परिवेश में छात्रों के अनुकूल बनाना चाहिए। इसलिए बच्चों को रुचि जगाने के लिए शिक्षण द्वारा आधारभूत कौशलों को विविध गणितीय मॉडल को बदलने का आवश्यकता है और उन्हें प्रतिदिन उनके अनुभव को शामिल करना जो लोग सीख कर आते हैं। इसलिए इसके दिए गए प्रश्न का उत्तर तीसरा इसका राइट आंसर है। तो जितने लोगों ने इस प्रश्न का विकल्प तीन बताया है उन सभी के प्रश्न के जवाब पूरी तरीके से सही है। ठीक है, तो जितने लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया फटाफट सभी को शेयर करते रहें। और यहाँ पे हम महत्वपूर्ण जुलाई 2015 गणित के प्रश्नों को हल करेंगे और यहाँ से सबसे ज्यादा जो प्रश्न आने की उम्मीद है उन प्रश्नों पर भी हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। और हमारे यहाँ ऑनलाइन क्लास नोट्स भी उपलब्ध है। इसकी पीडीएफ क्लास होने के बाद हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी, जहां पे आप Durgesh सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़कर यह प्राप्त कर सकते हैं। गणित अध्यापन को प्रभावी बनाने के लिए निम्नलिखित में कौन सी विशेषता नहीं है? यहाँ पे नहीं है, ध्यान दीजिएगा, अगर आप नहीं ध्यान नहीं देंगे तो ऐसा आया हुआ प्रश्न आप गलत कर सकते हैं। नहीं ये पूछा है, देखिए छात्रों की जो त्रुटियों को प्रतिरूपों पर केंद्रित होना होना, ये छात्रों की जो त्रुटि के प्रतिरूपों पर क्या होना चाहिए, हमें केंद्रित होना चाहिए। बच्चे गलती कहाँ कर रहे हैं, क्योंकि आपका उद्देश्य यह है कि उनकी गलती को सुधार कराना है। कैसे कराना है आगे हम एनसीएफ 2005 में इसका चर्चा करेंगे। प्रतिदिन के अनुभव के साथ संबंध स्थापित करना, जी हाँ ये तो आपको सही है। फिर पूछ रहा है कि एक ही संकल्पना के लिए विभिन्न शिक्षण अधिगमों का प्रयोग, ये भी सही है। अब मतलब ये है कि विभिन्न शिक्षण अधिगमों का प्रयोग भी करना चाहिए, क्योंकि देखिए एक ही संकल्पना को पढ़ाने के लिए हमें एक से अधिक संकल्पनाओं का प्रयोग करना चाहिए ताकि बच्चा गणित आसानी सीख सके, हम उसके दिमाग का गणितीकरण कर सके। लेकिन लास्ट में जो कह रहा है कि नई संकल्पना का परिचय देने के लिए समय के नियम को कठोरता से पालन करें। जी नहीं, जो समय का नियम होता है, जो टाइम टेबल होता है, वो जो समय का होता है वो लचीला होना चाहिए, कठोरता नहीं होना चाहिए। इसलिए दिए गए प्रश्न का उपयुक्त उत्तर क्या होगा सबसे पहले आप लोग बताएं। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो पहले कमेंट करके बताएं कि जो लोग लाइव देख रहे हैं उनके आधार पर इसका उत्तर क्या होगा। फिर हम आपको ये बताते हैं कि दिए गए प्रश्न का सबसे उपयुक्त उत्तर क्या होगा। जी हाँ, आप लोगों ने एकदम सही बताया। इसके आधार पर इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वह इसका चौथा होगा, क्योंकि जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे कठोरता की बात कह रहा है, और जो गलत है वही सही है क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है। नहीं को आपको गणित में याद रखना है, अगर आप नहीं को नहीं याद रखते हैं तो फिर आप एक बड़ी गलती कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट अगले प्रश्न की अगले टॉपिक की तरफ, जहां से हमें और आपको कोई समस्या का सामना ज्यादा ना करना पड़े। आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ, फटाफट आप लोग देखते रहिएगा। जो लोग इसका जवाब भी दे रहे हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद, और सभी लोग को शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पे दिया है कि प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के गणित अधिगम का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रभावी योजना यहाँ भी नहीं है दिया। तो जल्दी से आप लोग पहले एक बार अपने मन से बताएं कि आपके हिसाब से इसका उत्तर क्या होगा, फिर हम आगे आपको बताते हैं। ठीक है, और ऑनलाइन क्लास और नोट्स के जुड़ने के लिए आप six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके online class, notes, video lecture आदि की संबंधित जानकारी हमसे ले सकते हैं। हमारे ऑनलाइन पोर्टल पर सभी चीज़ें आपको उपलब्ध हो जाएंगे, जहां पे आप वीडियो लेक्चर एनसीईआरटी के आधार पर ले सकते हैं, क्योंकि हम सारा सॉल्व जो भी एनसीईआरटी के आधार पर ही आपको बताते चलेंगे।
तो वीडियो को शेयर करते चलिए, लोगों को बताते चलिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो पहला काम शेयर करिएगा, वीडियो को बीच में देखने के बजाय आप स्टार्टिंग से देखिएगा। बताइए जल्दी जी प्रभाव कमेंट करके बताइए आप लोग। कह रहा है कि यहाँ पे आपके सामने प्रश्न है कि नहीं पूछा है, ऐसे कार्यों की अभिकल्पना की जाए जिसमें एक से अधिक स्तर के उत्तर प्राप्त हो सकते हैं। ये भी सही है, क्योंकि हमें चाहते हैं सभी बालक आपकी कक्षा में बोले, लेकिन यार नहीं, गलत वाला बताना विकल्प। मुख्यतः समूह संचालित कार्यों का प्रयोग किया जाए, ऐसे कार्यों की अभिकल्पना की जाए जो यंत्रवत रटने और समझने में अंतर किया जाए। सके माने ऐसे अभिकल्पना का प्रयोग करना जो यंत्रवत रटने और संकल्पना के समझने में अंतर स्पष्ट कर सके, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर विद्यार्थियों की त्रुटियों को जानकर उनके तर्क का विश्लेषण किया जाए। अब आपको ये बताना है इसमें तीन विकल्प सही हैं, एक विकल्प गलत है और आपको उसी गलत विकल्प का चयन करना है। देखते हैं सबसे पहले गलत विकल्प का चयन कौन करता है। जी हाँ, इसका जो गलत विकल्प होगा एकदम सही आप लोगों ने बताया दूसरा, कि मुख्य समूह संचालित कार्यों का प्रयोग किया जाए। जी हाँ, देखिए इसमें क्या होगा, प्राथमिक स्तर पर जो बालक होते हैं उनके गणित अधिगम का मूल्यांकन करने के लिए प्राथमिक रूप से समूह संचालित कार्यों का प्रयोग करना प्रभावशाली योजना नहीं है, क्योंकि इसमें प्रत्येक विद्यार्थियों का मूल्यांकन नहीं हो पाएगा। इसलिए जो गलत है वही सही है, यहाँ पे नहीं पूछा है, इसलिए इस दिए गए प्रश्न का जो उपयुक्त विकल्प होगा वो दूसरा होगा। जी हाँ, इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो दूसरा इसका राइट आंसर होगा। जी हाँ, आप सभी के कमेंट एकदम सही आ रहे हैं और काफी अच्छा भी लग रहा है, क्योंकि आप इसे शेयर कर देंगे तो आपके जो अन्य साथी मित्र हैं उनके पास भी ये पहुंच जाएगा। और हमारा उद्देश्य यही है कि हमें यहाँ अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना है, सिलेक्शन देना है, और हम और आप सिलेक्शन के लिए लगातार मेहनत करेंगे, अपना बेस्ट देंगे ताकि सिलेक्शन को और नजदीक हम आप ला सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट अगले प्रश्न की तरफ। आप प्रश्नों की स्क्रीनशॉट लेकर अपने स्टेटस, टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम आदि पे भी इसे पोस्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो प्रश्न हैं। यहाँ पे दिया है कि आठ आठ सही तीन बटा चार में कितने चतुर्थांश हैं। तो पहले सबसे पहले जितने लोग लाइव है वो कमेंट करके बताएं, और इसकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पे Durgesh Sir सर्च करिएगा, बिना स्पेस के Durgesh Sir सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। हमारा फेसबुक पेज e learning with Durgesh, Instagram, Twitter, व्हाट्सएप, फेसबुक के अलावा हमारा यूट्यूब चैनल दो है, study with Durgesh sir, e learning with Durgesh sir, दोनों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अगर आपने नहीं दबाया तो पहले दबा दीजिएगा। अगर चतुर्थांश की बात करें, जब पूर्णांक को चार बराबर भागों में विभाजित किया जाता है तो पूर्णांक के प्रत्येक चौथे भाग को उसे हम चतुर्थांश कहते हैं। चलिए इसका हम लोग क्या निकालते हैं, चतुर्थांश निकालते हैं। ठीक है, जैसे अगर हमारा ये है, यहाँ कोई परिणाम है, इसका चतुर्थांश निकालना तो क्या करेंगे, इसे डिवाइड कर देंगे तो जो एक हिस्सा होगा ये क्या होगा, इसका चतुर्थांश होगा। ये कैसे निकलेगा, ये अट्ठारह चौक बहत्तर तीन, ये हो जाएगा पचहत्तर बटे चार। चतुर्थांश माने वन बाई फोर निकालना है तो यही आपको निकालना है। क्या करना है, इसका वन बाई फोर निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, आइए इसको हल करके जानते हैं ये कैसे निकलेगा।
माना कि अट्ठारह सही तीन बटे चार में कितने चतुर्थांश है, तो माना इसमें ये क्या होगा, अठारह तिहाई चौवन, पचहत्तर बटे चार में, पचहत्तर बटे चार में कुल कितने हैं, यक्स चतुर्थांश एक बटा चार। ये उधर पलट के जाएगा तो हो जाएगा यक्स बराबर एक बटा चार गुणे पचहत्तर ऊपर चला जाएगा तो चार बट क्या हो जाएगा, पलट जाएगा ना, पचहत्तर बटे चार है तो ये ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे एक मिनट रुकिएगा मैं आपको आराम से हल करके बता रहा हूँ, एक मिनट जगह कम है, हम आपके लिए वाइट पेज लेते हैं, वेट एक मिनट रुकिएगा, हम आपके लिए वाइट पेज लेते हैं तब आपको क्लियर हो पाएगा ये। चलिए देखते हैं कैसे इसको हल करना है। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि अट्ठारह से तीन बटे चार, माने यहाँ पे अगर हम देखें तो अट्ठारह वेट अट्ठारह सही तीन बटा चार में कितने चतुर्थांश है, एक बटे चार चतुर्थांश है। इसी को हल करना है, ठीक। इसको जब हल करेंगे तो क्या अठारह तीन चौवन और अठारह चौक बहत्तर तीन पचहत्तर बटे चार, चार बराबर एक बटे चार एक्स चतुर्थांश है। ये इधर आएगा तो पचहत्तर बटे चार गुणे चार बराबर यक्स, चार चार से कट जाएगा तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, सेवेंटी फाइव। क्या हो जाएगा, एक्स बराबर आपका सेवेंटी फाइव हो जाएगा। मतलब इसलिए संख्या में जो चतुर्थांशों की संख्या है वो कितनी है, सेवेंटी फाइव है। जो संख्या है उसमें जो चतुर्थांश है उसकी संख्या कितनी है, सेवेंटी फाइव है। आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं अपने पास ताकि आपको भविष्य में इसका कहीं उपयोग करना हो तो उपयोग हो जाए। जी हाँ, यहाँ पे देखिए ऑनलाइन क्लास के लिए एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, आप देखेंगे तो six three zero six three double four three six seven या व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास नोट संबंधित जानकारी भी यहाँ से आप ले सकते हैं अगर आपको जरूरत लगती है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें। अब तो इस प्रकार हमने जो प्रश्न देखा उसका जो आंसर मिलेगा वो क्या मिलेगा, यहाँ पे वो है पचहत्तर, माने अठासी तीन बटे चार में पचहत्तर चतुर्थांश है। कितने हैं, पचहत्तर चतुर्थांश हैं। अब अगला जो प्रश्न है काफ़ी इसे अच्छे से समझना है तभी आप क्लियर कर पाएंगे, अन्यथा इस तरह के प्रश्न को नहीं समझ पाएंगे। अगला जो प्रश्न है, एक स्कूल में आधे छात्र बैडमिंटन खेलते हैं। क्या करते हैं, आधे छात्र बैडमिंटन खेलते हैं, एक बटे छात्र, देखिए इसको हम ऊपर वाले को मिटा दे रहे हैं, आधे छात्र बैडमिंटन, आधे माने एक बटे दो छात्र बैडमिंटन खेलते हैं, एक बटे चार छात्र वॉलीबॉल खेलते हैं, एक बटे आठ टेनिस खेलते हैं, एक बटे सोलह शतरंज खेलते हैं, बाकी तैराकी के लिए जाते हैं। बाकी क्या करते हैं, तैराकी के लिए जाते हैं। यदि वॉलीबॉल खेलने वाले छात्रों की संख्या 160 हो तो कितने छात्र शतरंज खेलते हैं? तो वॉलीबॉल कितने खेलते हैं, हमने देखा कि वॉलीबॉल एक बटे चार छात्र यहाँ पे क्या करते हैं, वॉलीबॉल खेलते हैं। माने अगर हमने देखा, अगर इसको हल करना हो तो क्या हल करेंगे, कैसे, माने कुल छात्र यक्स हैं, यक्स के एक बटे चार छात्र वॉलीबॉल खेलते हैं जिनकी संख्या 160 है। ये बटे में उधर है गुणे में हो जाएगा, यक्स बराबर सोलह चौका चौंसठ माने 640 छात्र हैं। अगर छात्रों की संख्या कुल पूछता तो कितने हो जाते हैं, 640। कितने हो गए, 640 छात्र हो गए। अब क्या रहा है, इसके शतरंज खेलने वाले, तो जो शतरंज खेलते थे वो कितने हैं, एक बटे सोलह छात्र शतरंज खेलते थे, तो कुछ नहीं 640 का शतरंज कितना खेलते हैं, एक बटे सोलह, एक बटे सोलह निकालो, सोलह का सोलह, सोलह चौका चौंसठ बराबर चालीस। इस प्रकार दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा, तीसरा इसका राइट आंसर होगा, माने इसका उत्तर क्या होगा, चालीस होगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं उन लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा, चालीस। शतरंज खेलने वाले की जो संख्या है वो कितनी है आपकी, चालीस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तब तक आप चाहते हैं इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट क्लिक कर लिया आपने, कोई दिक्कत कोई डाउट? देखिए कुछ नहीं करना था स्कूल में, आधे कुछ मतलब नहीं, केवल एक आंकड़ा पता करना है आपको। कह रहा है एक बटे चार तो वॉलीबॉल खेलते हैं, तो वॉलीबॉल एक्स का एक बटे चार खेलते हैं वॉलीबॉल, तो हमने क्या किया, एक्स का एक बटे चार निकाल लिया वॉलीबॉल का। ठीक, फिर हमने क्या किया कि एक बटे चार, तो ये हो जाएगा यक्स गुणे एक बटे चार बराबर एक सौ साठ, तो यक्स बराबर कितना हो गया छः सौ चालीस। अब क्या रहा है, यक्स का कितना एक बटा सोलह सात शतरंज खेलते हैं, तो छः सौ चालीस का एक बटा सोलह, सोलह का सोलह, सोलह चौका चौसठ चालीस, तो उनकी संख्या कितनी होगी शतरंज खेलने वालों की, चालीस। चाहे जिसका पूछता उसके बाद आप आसानी से निकाल सकते थे। इसलिए दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा, तीसरा या सी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर, कोई दिक्कत कोई डाउट? देखिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। कह रहा समावेशित विद्यालय में आप अपनी कक्षा में दृष्टिबाधित छात्रों की आवश्यकता को कैसे पूरा करेंगे। आपने समावेशी कक्षा पढ़ी है तो आपको यह बताना है कि समावेशी कक्षा में अपनी कक्षा के विद्यार्थियों को छात्रों की आवश्यकता को कैसे पूरा करेंगे। तो जल्दी से फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके आप बताइएगा कि जो आपकी कक्षा में आ, इस तरह के विद्यार्थी होंगे उनको आप कैसे पढ़ाएंगे, कैसे समझाएंगे, बताइए जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताइए। सभी लोग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग बताएं कमेंट करके कि कैसे जो समावेशित विद्यालय में आपके कक्षा होगी। सभी लोग कमेंट करेंगे, कमेंट करके जवाब देंगे, देख बात तो स्पष्ट हो जाएगी। कम से कम हमें और आपको तो ये तो पता चल जाएगा ना कितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, कितने लोग इस वीडियो में जुड़े हुए हैं। बताइए क्या होगा, बताइए। देखिए इसका एक प्रश्न बताया तो उसके बाद हम लोग अगले क्लास में इसकी चर्चा करेंगे। यहाँ पे कह रहा है कि उन्हें विशेष शिक्षक के पास भेज सकेंगे, देखिए ये तो गलत होगा क्योंकि उन्हें विशेष शिक्षक के पास आपको भेजना नहीं है, क्योंकि समष्टि कक्षा में सभी को मिलजुल कर पढ़ाना है। फिर क्या रहा है, उन्हें अभ्यास के लिए अतिरिक्त समय देकर, देखिए उन्हें अतिरिक्त समय भी आपको नहीं देना है, ऐसा नहीं करना कि उन्हें अभ्यास के लिए आप उन्हें अतिरिक्त या ज़्यादा समय दे दें, ऐसा भी आपको नहीं करना है। फिर उन्हें उच्च उपलब्धि वाले छात्रों के साथ बैठाकर, ऐसा भी नहीं सभी को समान बैठाना, तभी तो समष्टि शिक्षा होगा। शिक्षण अधिगम की वैकल्पिक प्रयोग प्रणालियों के साधनों का उपयोग करके, जी हाँ, इस प्रश्न को जो दिया गया प्रश्न है इसका सबसे जो उपयुक्त विकल्प है वो इसका चौथा विकल्प सबसे ज्यादा सही है, माने शिक्षण अधिगम की वैकल्पिक प्रणाली और साधनों का प्रयोग कर, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो आप लोग यहाँ तक एक बार प्रश्न को समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, दोहरा लीजिएगा। फिर यदि मन में कोई डाउट, कोई प्रश्न, कोई समस्या रह जाती है तो आप हमसे जरूर पूछिएगा, क्योंकि हमारा उद्देश्य क्या है, हम आपके सिलेक्शन के लिए पढ़ा रहे हैं और हम तब तक पढ़ाते भी रहेंगे जब तक आप लोग सिलेक्शन ना मिल जाए। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, चौथा होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अब इसके बाद फिर हम लोग अगले वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे। यह था आज का जुलाई 2019, माने यह पेपर जो था यह जुलाई 2019 गणित, मैथ और गणित शिक्षण का महत्वपूर्ण सवालों की सीरीज थी जो हमने एनसीईआरटी पैटर्न के आधार पर आपको हल करके बता दिया। इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर करिएगा। ऑनलाइन क्लास के लिए 6306344367 पर ऑनलाइन क्लास नोट्स के लिए संपर्क कर सकते हैं और व्हाट्सएप करके, और साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज E-Learning With Durgesh से जुड़ेगा। टेलीग्राम पे आपको केवल Durgesh Sir सर्च करना है बिना स्पेस के, E-Learning With Durgesh आएगा, आप उससे जुड़े आएंगे। E-Learning With Durgesh से जुड़ने के बाद आपको सभी क्लास की शेड्यूल, नोटिफिकेशन सब कुछ मिल जाएगी कि वहाँ पे गणित शिक्षण, पर्यावरण शिक्षण, हिंदी शिक्षण और सीडीपी, सीडीपी के शिक्षण, पर्यावरण शिक्षण, सभी चीजें आपको मिल जाएंगी। जहाँ पे supertet क्लास भी मिल जाएगी, uptet, kvs, DSSB, सभी चीजें आपको प्राप्त रूप में मिलती रहेगी। आप E-Learning With Durgesh से जुड़े रहिएगा। ये संस्था जौनपुर संचालित होती है। अगर आप जौनपुर से हैं तो हमारे ऑफलाइन क्लास में भी जुड़ सकते हैं और ऑफलाइन क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं E-Learning With Durgesh पर। बहुत बहुत धन्यवाद। E-Learning With Durgesh के चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके रखिएगा। जल्दी मिलते हैं कल इसी टाइम पे अगले वीडियो लैक्चर के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।